तो हाई तो आज HR एनलिस्टिक की सीरीज को आगे बहाते हुए है आज हमारे पास एक बहुत ज़्यादा बढ़िया कोशन है तो हमारे पास एक रिकोर्ड है जिसके अंदर इंप्लोईज के नेम, एज, वर्क एक्सपिरियंस और वो किस डिपार्टमेंट के अंदर वर्क करते है वो उन सब का रिकोर्ड है तो इन में से मुझे क्या डेटा एंलाइज करना है कि ऐसे कितने लोग है कंडिशन देखी हैं पर क्या है जिनका एक्सपिरियंस पांस साल से ज्यादा है और इन डिपार्टमेंट से बिलोग करते हैं ठीक है तो क्या है मुझे ऐसे लंबर ओफ इंप्लोईज काउंट करने हैं जिनका एक्सपिरियंस पांस साल से ज्यादा है और इन डिपार्टमेंट में से है तो अगर आप इसको द्यान से देखोगे तो इनमेंसे क वो इस में आपर नहीं आ रहा चाहिए तो हमें क्या करेंगे simply count if function का use करेंगे count ifs criteria range first क्या है criteria range first है कि इस c वाली range में से f for press कर देंगे इस c वाली range में से criteria है हमारे पास यह क्या range है कि इसमें से हमारा है कि greater than equal five year का तो minimum experience हो या फिर इस department वाले column में से department वाले column में से क्या सर्च करें इस related department को search करें then bracket close and then आपको enter कर देना है तो इस दिए गए table में ऐसे total पांच record ऐसे no record ऐसे हैं जो की commerce department से बिलोग करते हैं और उन commerce department के अंदर ऐसे पांच लोग है जिनका experience पांच साल से ज़्यादा है ठीक है तो यहाँ पर हमारा से निकाले कि हमने कितने eligible है अगर आप चाहोगे कि जो यह नो वन जो यह नो इंप्लोई है वह कौन है उनका नाम उनका वर्क experience जो भी है उनका एक अलग से टेबल बन जाए जैसे कि यहाँ पर तो आए only it department जिनका उनका नाम जो की it department से बिलोंग करते है इस कोलम में उनका है जो commerce department से है यहाँ पर हिंदी मतलब कि नो बन रेका complete detail अलग अलग तरकी देखना है अभी तो यह नंबर है nine people पर आपको देखना हो कि यह नो लोग कौन है उनकी इंडिविज़ आइडेंटिक है जैसे कि यहाँ पर राम एफी जैसे यह हरियों हरियों commerce department के है तो मुझे यह रिकोर्ड एज़ेटिज यहाँ पर ऐसे चाहिए ताकि मैं इसको print करवा सकूँ यह चीज हम अकल आने वाली वीडियो में सिखेंगे सो डाइट इसो टुडेए गाइज अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई